बाबा कहते हैं केवल ब्रह्मचर्य ही पवित्रता का दूसरा नाम नहीं है, लेकिन पवित्रता हर पहलू से, हर स्वरूप से, हर भाव से। ब्रह्मचर्य तो एक पहलू है, परंतु कर्म की पवित्रता के साथ साथ वचन की पवित्रता, मन की पवित्रता, संबंध की पवित्रता, वातावरण की पवित्रता, वाइब्रेशंस की पवित्रता, ये सब भी पवित्रता के अंतर्गत आता है। और बाबा उस रूप की पवित्रता चाहते हैं। तो क्या है ये संपूर्ण पवित्रता और बेहद की पवित्रता? सबसे पहले तो हम ये ज़रूर मानेंगे कि पर पवित्रता सबसे उत्तम श्रृंगार है आत्मा का। आत्मा अपने निज स्वभाव में पवित्र स्वरूप है और मैं आत्मा पवित्र स्वरूप हूँ, इस निश्चय और नशे से आगे बढ़ना है। यही मूल अंतर है ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग में। भक्ति मार्ग में हम समझते थे मैं तो पतित हूँ, कामी हूँ, पापी हूँ। आरती में तो न जाने अपने लिए क्या-क्या बातें कहते रहे, मैं मूर्ख खल कामी पापी, कृपा करो भरता। तो स्वयं को खल कामी पापी मूर्ख निर्बल, न जाने क्या-क्या हीन बातें खुद के लिए कही और परमात्मा से हमने शांति मांगी, शक्ति मांगी, पवित्रता मांगी। इसलिए आरती में ये भी आता है, विषय विकार मिटाओ पाप हरो देवा। इसका मतलब क्या हुआ कि पवित्रता मांगी भगवान से।
बाबा ने उस दिन भी मुरली में कहा था कि पतित पावन सीताराम, पतित पावन सीताराम कहकर पुकारते हैं। तो हम सब सीताओं का राम परमात्मा है, जिसको हम पुकारते हैं कि हे पतित पावन सीताराम, अब आकर के हमें पावन बनाओ। तो भगवान हमारी पुकार पर आए हैं हम बच्चों को पावन पवित्र बनाने के लिए। तो बाबा कई बार कहते हैं कि बच्चे मैं आया हूँ आपकी ही इसी पुकार पर। भगवान आकर के सबसे पहले आत्मा के अंदर पवित्रता की शक्ति भरते हैं, क्योंकि पवित्रता ही सब सुखों की चाबी है, सुख और शांति की जननी है। हम सुख के पीछे दौड़ते हैं, शांति के पीछे दौड़ते हैं। सारी दुनिया शांति के पीछे प्रयास कर रही है कि कैसे विश्व में शांति आए, लेकिन बाबा ने उसका बहुत सुंदर तरीका बताया है कि सुख और शांति की जननी पवित्रता है। जैसे बच्चे अपने माँ के पीछे अपने आप भागते हैं, हाँ, बच्चा होगा वो माँ के पीछे दौड़ेगा, तो पवित्रता माँ की तरह है और सुख और शांति उसके बच्चे हैं। तो जहाँ पवित्रता होगी वहीं सुख और शांति होंगी। अगर पवित्रता नहीं तो न सुख है न शांति है। ये कितनी बड़ी बात बाबा ने हमें कही है, लेकिन मनुष्य इस बात को न समझ करके सुख और शांति चाहिए ये तो कहते हैं। दुनिया में ऐसा कोई नहीं होगा जो कहेगा हमें सुख नहीं चाहिए, शांति चाहिए। सुख चाहिए, शांति चाहिए। परंतु जब हम उनको कहते हैं कि पवित्रता ही उसकी जननी है, तो फिर कहते हैं ये तो बड़ा मुश्किल है। हाँ? पवित्रता मुश्किल है, बाकी सुख और शांति चाहिए। फाउंडेशन को मजबूत बनाना नहीं है, इमारत तो अच्छी चाहिए। तो वो इमारत कितने दिन चलेगी अगर फाउंडेशन मजबूत नहीं होगा तो? चाहे कितनी सुंदर इमारत हो, बहुत डेकोरेशन करें हम, बड़ी अच्छी लगे, आँखों को आकर्षित करे वो इमारत, लेकिन किस काम की अगर फाउंडेशन उसका मजबूत नहीं है।
तो पवित्रता आत्मा का फाउंडेशन है, मानो यूं कहें जीवन का फाउंडेशन है, सभी गुणों का फाउंडेशन है, मूल है। अगर पवित्रता रूपी नींव कमजोर है तो जीवन की इमारत भी कमजोर हो जाएगी, अन्य गुणों की शक्ति भी कमजोर पड़ जाएगी, मानो कि जीवन जीवन नहीं रहेगी। इसीलिए तो देखो द्वापर युग जब शुरू हुआ, देह अभिमान शुरू हुआ, विकारों की प्रवेशता हुई, तो दुनिया तो विकारी बनती गई, लेकिन पवित्रता दुनिया में लान रहने के लिए या दुनिया को थमाने के लिए जो पवित्रता की आवश्यकता है, उसको लाने के लिए या कायम रखने के लिए बीच-बीच में धर्म पिताओं का आना हुआ। क्योंकि धर्म की स्थापना भी बिना पवित्रता के हो नहीं सकती है। और एक धर्म संन्यास धर्म, उसका तो मूल आधार ही पवित्रता है। संसार छोड़ देते हैं पवित्रता के कारण, क्योंकि वो समझते हैं कि गृहस्थ व्यवहार में रहकर दोनों इकट्ठे रहकर पवित्र नहीं रहा जा सकता, बाल बच्चों के साथ रहकर पवित्र नहीं रहा जा सकता है, धन संपत्ति वैभवों के बीच में रहकर पवित्र नहीं रहा जा सकता है, मन उसमें लुप्त हो जाएगा, इसीलिए संन्यास कर दिया। न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, ये सोच करके घर गृहस्थ का, पत्नी का, बच्चों का, धन का, इन सबको माया समझ करके उसका त्याग किया, एक ही लक्ष्य के पीछे कि पवित्र रहना है। लेकिन बाबा ने हम बच्चों को पवित्रता का अर्थ बड़ा गहरा बताया है कि धन माया नहीं है, बच्चे माया नहीं है, परिवार माया नहीं है, पत्नी माया नहीं है, परंतु माया क्या है? ये पांच विकार है। अगर धन के पीछे लालच है, लोभ है, आसक्ति है और उस धन को पाने के लिए गलत से गलत रास्ते अपनाए जाते हैं, ये ज़रूर माया है, क्योंकि अंते उसका दुख हमें ही मिलेगा। अंतरात्मा का घात करते जा रहे हैं।
इसीलिए धन माया नहीं है, पर लोभ वृत्ति माया है। ये अपवित्रता जरूर है। धन बुरा नहीं है, धन तो देवताओं के पास भी था। लक्ष्मी तो साक्षात धन की देवी है, तो भगवान ने देवी धन की धन को देवी के रूप में दर्शाया है, शास्त्रों में तो दिखाते ना, तो फिर उसको माया कैसे कहेंगे? परंतु ये जरूर है कि उसके पीछे आसक्ति है, वो माया है और वो अपवित्रता है। इसी प्रकार कोई कहे बच्चे माया है, सन्यासियों ने बच्चों को भी माया समझ करके छोड़ दिया, तो बाबा कहते नहीं, बच्चे भी माया नहीं है, बच्चे तो पवित्र फूल है, उन बेचारों का क्या दोष। एक छोटा बच्चा है कितना पवित्र होता है, उसको तो संसार का तो कुछ पता ही नहीं है, वो झूठ बोलना भी नहीं जानता है, क्योंकि झूठ भी अपवित्रता है। और बातें तो दूर, लेकिन झूठ बोलना भी बच्चा नहीं जानता है, वो तो सच्चा होता है। बड़े उनको सिखाते हैं झूठ बोलना कई बार, नहीं तो बच्चे नहीं झूठे होते हैं। तो इसीलिए बच्चे कोई माया थोड़ी है, परंतु उसके प्रति मोह हो जाता है, मेरापन आ जाता है, वो माया जरूर है। तो इसीलिए बाबा ने उस माया से, उस मोह से हम बच्चों को छुड़ाया, बहुत अच्छी युक्ति देकर कि बच्चे, ये बच्चे भी जो हैं ये भी बाबा के हैं, आप क्यों समझते हो ये मेरे हैं? धन भी है, आप क्यों समझते हो ये मेरा है, ये बाबा का है। आपके पास तो ये अमानत है, मेरा समझने से माया आती है, पर बाबा का है अगर ये बुद्धि में आ जाए तो माया खत्म। ये मेरा नहीं है, ये ईश्वर का है, ये समझते तो थे भक्ति मार्ग में। बच्चा पैदा हुआ तो क्या कहेंगे, भगवान ने दिया तो भगवान का है ना, मेरे पास तो अमानत है। तो अमानत में अगर मोह रख दिया तो अमानत में खयानत पड़ जाती है, वो अपवित्रता हो जाती है, खयानत पड़ गई, ये अपवित्रता है। जैसे अच्छी चीज़ है, बहुत ही अच्छी, एक दूध, उबलता हुआ दूध, उसमें केसर और बादाम पिस्ता सब कुछ है, बड़ी सुगंध आ रही है, और अचानक उसमें एक मक्खी पड़ जाए, हा? मक्खी उड़ी और उसमें आगे आई और एकदम से उसको भी तो सुगंध आती होगी ना, मक्खी को भी, खाली हमको थोड़ी सुगंध आती है, उसको भी आती होगी, और एकदम से वो उस दूध में पड़ गई तो क्या हो गया, वो अशुद्ध हो गई है ना, मक्खी पड़ गई, वो थोड़ी पिएंगे। अमृत का घड़ा हो, एक बूंद उसमें जहर की पड़ जाए तो वो तो अशुद्ध हो गया अभी, वो थोड़ी फिर पिया जाता है। तो इसीलिए पवित्रता अर्थात संपूर्ण पवित्रता, कोई बात की भी कमी नहीं। उसके लिए बाबा ने बहुत अच्छी युक्ति बताई कि मेरा कुछ नहीं, अगर मेरा कुछ है तो बस केवल एक बाबा है। ये कह दिया तो ऑटोमेटिकली सारी अपवित्रता खत्म हो जाती है। आपसी संबंध भी पवित्र हो जाते हैं, क्योंकि बाबा को बीच में हम लाते हैं। बाबा जो संपूर्ण पवित्र है, आज भी बाबा ने मुरली में कहा मैं संपूर्ण पवित्र हूँ। कल भी बाबा ने कहा मुझे, या उस दिन था, मुझे कोई, मुझे देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ नहीं करना पड़ता है, मैं तो सदा ही देही अभिमानी हूँ, क्योंकि मुझे अपना कोई शरीर ही नहीं है। मैं तो सदा ही पावन हूँ, इसलिए मैं पतितों को पावन कर सकता हूँ, क्योंकि मैं सदा ही पावन हूँ। मैं तो उस पारस की तरह हूँ जो पारस लोहे के साथ मिलकर कोई लोहा नहीं बन जाता है, पर लोहे के साथ मिलकर लोहे को भी पारस बना देता है, सोना बना देता है। तो बाबा सर्वशक्तिवान है, उसको अगर हम बीच में रखते हैं तो पवित्रता अनुभव करना बहुत सहज है। क्यों मनुष्यों को मुश्किलात हुई? क्योंकि भगवान को भूल गए, खुद को भूल गए। तो ये बीच बीच में धर्म पिताओं ने आकर के पवित्रता की अल्प शक्ति से जो उनके अंदर थी उसके आधार से धर्म स्थापन किए और थोड़ा संसार को थमाया। यहाँ तक कि सन्यासी स्त्री को भी माया समझने लगे, खुद को आग सम, खुद को कपूर समझा, घी का घड़ा समझा और स्त्री को आग समझा। तो मैं घी का घड़ा हूँ और स्त्री आग है, तो जब स्त्री के आगे जाएंगे तो घी का घड़ा तो पिघलेगा, है ना, आग तो जलाएगी। या मैं रुई हूँ तो ज़रूर आग में पड़ते ही जल जाएगी।
घी हूँ या रुई हूँ या जो कुछ कहो। तो स्त्री को आग का रूप माना, नरक का द्वार मान लिया। पर बाबा ने तो देखो नारी को कितना ऊंचा उठा लिया, शिव शक्ति सेना कह दिया, वंदे मातरम कह दिया। जब नारी का उत्थान होता है तो विश्व का उत्थान होता है, नारी के पतन से विश्व का पतन होता है, क्योंकि नारी वो धुरी की तरह है। अगर वो आध्यात्मिकता की शक्ति से ऊंची उठेगी तो संसार ऊंचा उठेगा। क्योंकि नारी मानो परिवार के अंदर भी नारी ही शिक्षिका है, पहली शिक्षिका अपने बच्चों की। स्कूल में तो वो बाद में जाता है बच्चा, तो जो माता उसको सिखाएगी वो सबसे पहले वो ही सीखता है, बाकी तो बाद में सीखता है। इसलिए बचपन में जो सीख मिलती है वो सारी आयु कभी नहीं भूलती। तो जो माँ ने सिखाया वो जीवन भर उसका साथी बन जाता है। तो अगर माँ के संस्कार श्रेष्ठ होंगे तो परिवार के भी संस्कार श्रेष्ठ होंगे। तो इसीलिए बाबा ने तो मा, माता को, नारी को एक शक्ति रूप कहा। तो देखो कितना अंतर है। द्वापर कलयुग में जो कुछ शिक्षा मिली उसके भेंट में जो बाबा हमें ज्ञान देते हैं वो कितना ऊंच है। उसके आधार पर ही फिर से देवी देवता धर्म की स्थापना हो रही है, क्योंकि इस समय बाबा देवी देवता धर्म की स्थापना कर रहे हैं, देवताओं का राज्य भी स्थापन कर रहे हैं और साथ-साथ कुल भी स्थापन कर रहे हैं, परिवार भी स्थापन कर रहे हैं। तो परिवार में दृष्टि हमारी कैसी होनी चाहिए? अगर भाई और बहन की आपस में कुदृष्टि हो जाती है तो कितना बड़ा पाप माना जाता है, इतना बड़ा पाप। इसीलिए बाबा ने जब परिवार रचा तो सबसे पहले हमें यही कह दिया, बच्चे भाई बहन की दृष्टि से भी ऊंचे जाओ, उसमें भी कभी-कभी कुदृष्टि हो सकती है। आजकल तो कई ऐसे माता-पिता है वो बताते, बहन जी हमको बड़ा डर लगता है, घर में जवान जवान बेटा बेटी को छोड़ कर आए हैं। तो जवान बेटा बेटी माना भाई बहन है, लेकिन जवान है तो कभी भी दृष्टि विचलित हो सकती है। तो इसीलिए बहुत डर लगता है जवान बेटा बेटी को ऐसे ही छोड़ कर आना। तो हम देखते हैं कि माता पिता भी इसी प्रकार इसीलिए डरते हैं।
क्योंकि दृष्टि कभी भी विचलित तो हो सकती है। तो पवित्रता तो बाबा हमको इतनी ऊंची देते हैं कि भाई बहन की दृष्टि से भी ऊपर चले जाओ, भाई भाई की दृष्टि अपनाओ। आज भी बाबा ने मुरली में कहा, आत्मिक दृष्टि ही सिविल दृष्टि हो सकती है। अगर बहन भाई की भी दृष्टि हुई तो भी क्रिमिनल बन सकती है। कई लोग इसीलिए तो डरते हैं यहाँ आने में, कहते भाई हम नहीं जाएंगे, ब्रह्मा कुमारी है ना, पति पत्नी को कहेंगे तुम भाई बहन हो, तो भाई बहन बना देते हैं। हम कहते हैं हम कैसे आपको बनाएंगे, हमको हमारे पास कोई जादू की छड़ी है क्या? हाँ, हम घुमाएंगे, लो बन जाओ, छू और हो गए भाई बहन, ऐसे है क्या? ऐसे जादू की छड़ी घुमा करके भाई बहन बनाते हैं क्या? वो तो जादूगर करते हैं। कल भी बाबा ने कहा या परसों था, जादूगर क्या करता है? अव्यक्तवाणी थी संडे की, छोटे को बड़ा कर देगा और बड़े को छोटा कर देगा, है ना। ये जादूगर की कमाल होती है, हाथ की सफाई होती है। तो क्या ये हाथ की सफाई करेंगे क्या? पति पत्नी को कह देंगे भाई बहन हो जाओ और बना देंगे छू मंतर करके, ऐसे है क्या? परंतु बाबा कहते हैं ये भाई बहन भी हद की दृष्टि है। बाबा तो हमको इनसे भी ऊंचा ले जाते हैं, भाई भाई दृष्टि ही हमारी बदल देते हैं। पवित्रता की दृष्टि माना आत्मिक दृष्टि। इसीलिए कई बार बाबा कहते हैं सबको देखो तो मस्तक पर चमकता हुआ मणि देखो, बस, और कुछ देखो ही नहीं किसी को। क्योंकि मस्तक से नीचे आते जाएंगे तो दृष्टि बदलती जा सकती है, क्योंकि परिवर्तन है, सबका शरीर का जो ढंग है, ढोल है, सब अलग अलग है। फिर भेंट करते रहेंगे, इसका जो नाक है ना ये मोटा है, इसका नाक पतला है, इसका नाक वो कब ये क्या तोते की चोंच वाला है, ऐसे ऐसे, इसकी आंखें ऐसी है, इसके होंठ ऐसे है। फिर और नीचे आओ तो और कुछ और ही हो जाए, है? सतो से रजो, रजो से तमो स्थिति आती है, दृष्टि तो पतित होती जाती है। लेकिन बाबा कहते हैं बच्चे सबको मस्तक पर चमकती हुई मणि देखो, बस, और कुछ देखो ही नहीं।
रामायण में आता है कि लक्ष्मण से जब ही हनुमान ने पूछा कि आप बताओ ये सीता का हार है क्या, क्योंकि आप तो साथ में रहते थे, ये सीता का हार है, क्योंकि हनुमान को तो पता नहीं था। तो लक्ष्मण वो हार देख करके कहता है मैं कैसे बताऊं ये सीता का है या नहीं, क्योंकि मैंने उनके गले में तो कभी देखा ही नहीं, मैंने तो सदा ही उनके चरणों में ही देखा। दिखाते ना रामायण में, तो चरणों में ही देखा। तो ये नम्रता बहुत अच्छी है कि चरणों में ही हम झुके रहें, उनको ही छुएं। बड़ों के तो आशीर्वाद लेने के लिए चरण छूते हैं, तो ये भावना बहुत अच्छी है। लेकिन बाबा हमें देखो कितना ऊंचा उठाते हैं, चरणों पर गिरने से तो कितना ऊंचा उठा दिया, अपने कंधे पर बिठा दिया, सिर पर बिठा दिया, दिल में बिठा दिया। तो क्यों बाबा कहेंगे चरणों में झुके रहो? इसीलिए बाबा कहते हैं कि चरणों में क्यों देखो, सबको कि कैसे देखो, दृष्टि कैसे बनाओ, सबको मस्तक में चमकती हुई मणि देखो बस। इसलिए नीचे उतरने की जरूरत ही नहीं है। और मस्तक तो सबका एक जैसा है, है ना। हो सकता है कि इसको बाल न हो तो टकला हो तो जरा लंबा मस्तक दिखता है <laughs> परंतु है तो सीधा ना, सपाट सीधा है, प्लेन है। तो हम देखें वो तो सबका एक जैसा ही है, इसमें तो कोई अंतर तो करेंगे ही नहीं, कंपैरिजन भेंट तो होगी ही नहीं। तो इसीलिए बाबा ने दृष्टि को ही बदल दिया, आत्मिक दृष्टि बना दिया। और एक पिता की संतान है तो सबसे समान प्रेम, बाबा से प्रेम माना सबसे प्रेम, ये भी पवित्रता के अंतर्गत आता है। ये नहीं कि मेरा सारी दुनिया से प्रेम है सिवाय, किसी एक ने कहा था कि मेरा सारी दुनिया से प्यार है सिवाय मेरे पड़ोसी के। पड़ोसी से प्यार नहीं है, बहुत नफरत है उससे। पड़ोसी को देखता हूँ तो दिल जलता है, लेकिन बाकी सारी दुनिया से प्यार है। अब ये भी क्यों, पड़ोसी को देखकर दिल जले क्यों? ईर्ष्या होती है ना पड़ोसी को देख करके। पड़ोसी के घर में नई गाड़ी आई तो हमको ईर्ष्या होती है, मेरे पास तो अभी तक पुरानी ही है। <laughs> होता है, बहुत होता है। पड़ोसी को नया फर्नीचर मिला और मेरे पास तो अभी तक तो पुराना ही है, तो भेंट करते रहते हैं। तो पड़ोसी से थोड़ा होता है।
तो इसीलिए वो क्रिश्चियनिटी में दिखाते हैं लव दाई नेबर। क्राइस्ट ने कहा अपने पड़ोसी से सबसे पहले प्यार रखो, क्योंकि ऐसे समय पर अपने रिश्तेदार काम नहीं आएंगे, काम कौन आएगा? पड़ोसी काम आएगा, है ना। दूसरे तो बहुत दूर होंगे रिश्तेदार, या तो अपने घर वाले काम आएंगे, कई बार वो भी काम नहीं आएंगे, पता नहीं कहाँ होंगे, पर पड़ोसी तो साथ है ही है ना। इसीलिए उनसे कभी नफरत नहीं करना, अपना मित्र बनाकर रखना सदा ही। तो ये कोई कहे सारी दुनिया से प्यार है पर सिवाय पड़ोसी के, तो वो भी तो प्यार थोड़ी हुआ। या केवल एक से मुझे प्यार है बाकी किसी से भी नहीं, सारी दुनिया से नफरत है, केवल एक ही व्यक्ति से है प्यार बस। अब ये भी गलत है, ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि केवल एक से ही है, वो एक कब तक साथ देगा? आज है कल धोखा दे देगा, आज है कल संसार से चला जाएगा, फिर अकेले पड़ गए, फिर भगवान याद आएगा। तो उसकी बजाय उसको ही सच्चा साथी बना लो, और जब उसको सच्चा साथी बना लिया, सच्ची प्रीत एक से जोड़ दिया, तो सबसे प्रीत हो जाती है, सबसे। जैसे पेड़ को पानी देना है तो हम एक एक पत्ते को पानी थोड़ी देंगे, और न पत्तों को पानी देने से पत्तों तक पहुंचेगा, हमारी सारी मेहनत विफल जाएगी। तो अगर पेड़ को पानी देना है, पत्तों को देना है, तो सबसे सहज उपाय क्या है? हाँ, जड़ को दो, बीज को दो। अगर बीज को दे दिया तो पेड़ को अपने आप पहुंचेगा, अपने आप बीज से ऊपर खींचेंगे पेड़ के पत्ते, अलग से उनको देने की जरूरत नहीं है। तो बीज है शिव बाबा, अगर उस बीज से प्यार है तो मेरी सारी दुनिया से प्यार है, मुझे सभी धर्म वालों से भी प्यार है। हम हदों में नहीं फंसेंगे। अपनी मेरी जाति है, मेरा धर्म है, मेरी भाषा है, इन हदों में भी नहीं फंसेंगे, हम बेहद में चले जाएंगे। इसलिए बेहद की पवित्रता अर्थात सब हदें खत्म, और संपूर्ण पवित्रता अर्थात जरा भी दाग आत्मा में न रहे, ये है संपूर्ण पवित्रता।
तो इसीलिए पहले तो ये बेहद की पवित्रता लाने के लिए बाबा ने हमें आत्मिक दृष्टि दी। हदें खत्म करो, धर्म, जाति, भाषा, रंग, प्रांत, देश, ये जितनी भी हदें इस संसार में हैं, बाबा ने हमारी सब खत्म कर दी। बस अपने आप को आत्मा समझो और दूसरे को भी आत्मा रूप में देखो। ये हदें आती ही तब है जब हम शरीर में आते हैं। देह के धर्म तभी दिखाई देते हैं जब हम शरीर में हैं। इसीलिए परमात्मा के लिए भी क्या कहते हैं, सर्वधर्मान परित्यज मामेकं शरणं व्रज, भगवान के महावाक्य हैं। तो सब धर्मों को त्याग कर मेरी शरण में आओ। अर्थात ये देह के धर्मों में फंसना माना ईश्वर से दूर जाना, अपने आप से भी दूर जाना, क्योंकि ये देह के धर्म तो देह से संबंधित है, आत्मा से तो संबंधित है ही नहीं। इसलिए पहले बाबा ने हमें बेहद की पवित्रता सिखाई। ब्रह्मा बाबा में जब शिव बाबा की प्रवेशता हुई तो कैसे शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा की सारी हदें खत्म कर दी। नहीं तो बाबा को क्या पता था, वो तो ये समझता होगा ये मेरी पत्नी है, ये मेरे बच्चे हैं, ये मेरा धंधा है, ये मेरा घर है, हद में ही होगा, ये मेरा गुरु है, यही मेरा ये व्यवसाय है, ये मेरा कार्य है। पर जब शिव बाबा की प्रवेशता हुई तो बा-, ब्रह्मा बाबा की दृष्टि को बाबा ने कितना बेहद बना दिया, जो सबके लिए बाबा के मुख से निकलता था बच्चे बच्चे बच्चे, प्रजापिता हो गए ना। बाबा के लिए सब बच्चे, केवल लौकिक बच्चे ही नहीं थे। बाबा के लिए तो पक्षी पशु भी बच्चे ही थे। जब बंदर आता था तो बाबा कहते थे वो देखो बच्चा आया, उनको उनको खिलाओ। हाँ? और वो बच्चा आया है तो वो बहन सोचे कौन सा बच्चा आया, पर बंदर को बाबा कहेंगे बच्चा आया है। पक्षी चिड़िया आती थी, बाबा कहेंगे उस बच्ची को पहले दो, तो उस बच्ची को दो माना क्या, कौन सी बच्ची, चिड़िया। <laughs> तो बच्ची तो बाबा के लिए सारे बच्चे थे, पशु पक्षी सहित सब बच्चे थे। तो क्योंकि बाबा की दृष्टि बदल गई, बाबा के लौकिक बच्चों को भी तो बच्चे ही कहा। और सबसे आश्चर्यजनक बात कि बाबा ने अपनी लौकिक में जो उनकी युगल थी उनको भी बच्ची कहा, और उनकी दृष्टि में कितना बड़ा परिवर्तन, जो बाबा को उसने बाबा कहा, पिता कहा, पति पिता बन गया और पत्नी क्या हो गई, बेटी हो गई। कितना बड़ा अंतर पड़ गया दृष्टि में।
हम महात्मा गांधी का पुस्तक पढ़ रहे थे एक बार, उनकी आत्मकथा महात्मा गांधी की, तो उस कथा आत्मकथा में लिखा हुआ है कि महात्मा गांधी को ब्रह्मचर्य का पालन करने के लिए बहुत परिश्रम करना पड़ा। उसके लिए इतना सहज नहीं था ब्रह्मचर्य का पालन करना, क्योंकि उसकी पत्नी तो उनके साथ ही रहती थी। तो बड़ी मेहनत लगती थी उसको, कैसे अपनी इंद्रियों का संयम किया जाए, वो सहज नहीं लगा। परंतु एक दिन उसने कस्तूरबा, कस्तूर उसकी पत्नी का नाम था, उसको कह दिया कस्तूरबा, माँ, गुजराती में माँ को बा कहते हैं, तो बा। तो जिस दिन से उसने कस्तूरबा को माँ के रूप में देखा, उस दिन से इसकी दृष्टि बदल गई, क्योंकि माँ की दृष्टि से उसको देखा। उसके पहले तो भले ब्रह्मचर्य करने, पालन करने की कोशिश की, परंतु उसको मेहनत लगती थी बहुत। पर जैसे दृष्टि बदल गई है तो माँ है, मेरी भी माँ है, बस उसकी दृष्टि बदल गई और पवित्रता उसके लिए कितनी सहज हो गई। ब्रह्मचर्य का पालन करना बड़ा सहज हो गया। स्वामी रामकृष्ण परमहंस के लिए बताते हैं कि उनकी तो जन्म से पहले ही सगाई हो गई थी। वे तुम्हारा बेटा मेरी बेटी अगर होंगे ना तो शादी करा देंगे, गांव में तो ऐसा ही होता है। तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस का कैसे विवाह हो गया था? शारदा माँ से, मानो जन्म से। अब वो तो माता पिता ने करा लिया, लेकिन स्वामी रामकृष्ण परमहंस ने शारदा माँ को स्वीकार किया, पर उनकी दृष्टि में कभी भी ये नहीं है कि ये मेरी पत्नी है, क्योंकि वो माँ का भक्त था। तो शारदा को पहले दिन से ही उसने कहा तू मेरी माँ हो, माँ हो। तो माँ की दृष्टि से देखा तो दृष्टि उनकी पवित्र हो गई। अब बाबा के लिए तो उनको माँ तो नहीं कहा, उनको बेटी माना, क्योंकि प्रजापिता ब्रह्मा थे। और इतनी आश्चर्य की बात की देखो, जब यज्ञ की स्थापना हुई तो सबको ब्रह्मा बाबा से श्री कृष्ण का साक्षात्कार होता था और मम्मा से राधे का साक्षात्कार होता था। मम्मा को राधा रूप में देखते थे या लक्ष्मी रूप में देखते थे, और बाबा को श्री कृष्ण रूप में या नारायण रूप में देखते थे।
अर्थात बाबा मम्मा को भी मालूम था और शिव बाबा ने भी उनको बताया कि भविष्य में आप युगल होंगे ना, युगल ही होंगे ना भविष्य में। लेकिन बाबा की दृष्टि मम्मा के प्रति कैसी थी? वो सदा बाबा को मम्मा कहते थे। हालांकि मम्मा माना बेटी, सरस्वती उनकी बेटी थी तो बेटी के रूप में, लेकिन बाबा ने लोक संग्रह अर्थ उनको मम्मा ही कहा, केवल बेटी नहीं कहा। क्योंकि अगर कहा कि मैं उनको बेटी कहूँगा तो सभी उनको फिर उनके नाम से पुकारेंगे, इसलिए वो यज्ञ की माँ है, अलौकिक माँ है। तो बाबा भी मम्मा को मम्मा कहते थे। मम्मा की लौकिक माँ वो भी अपनी बेटी को मम्मा कहती थी। अब बताओ, सारी दृष्टि बदल गई। वैसे आत्मिक दृष्टि सबके प्रति। कल रतन मोहिनी दादी जी बता रहे थे अपना अनुभव विदेशियों के बीच में कि जब हम शुरू में आए तो कैसे हमारे लिए दुनिया ही मर गई थी। लौकिक रिश्तेदार आते थे, हम कहते थे हमको मिलना ही नहीं है, क्यों मिले हम, हमने तो नया जन्म ले लिया है, पुराने जन्म के संबंधों का हमें पता ही नहीं, इतना नशा हमें चढ़ गया था। वो बेहद की पवित्रता हमारे जीवन में आ गई थी, जो हदों में हम फंसे ही नहीं। तो यज्ञ के अंदर भी रहते थे, इतनी बेहद की पवित्रता थी जो देह के संबंध भी याद नहीं थे। जो बाबा ने संबंध दिया मात पिता अलौकिक रूप से, बाकी सब बच्चे, बस इतनी सुंदर दृष्टि बन गई एक दो की, मेहनत नहीं करनी पड़ी पवित्रता धारण करने के लिए, सहज ही हो गया। और विनाश के साक्षात्कार तो होते थे सबको, तो वैसे ही वैराग्य आ गया क्योंकि बस अब ये दुनिया गई की गई। कई भाई बहनें कहते हैं कि अभी क्यों नहीं बाबा साक्षात्कार कराता, उस समय जो साक्षात्कार हुए तो इतना वैराग्य आ गया, एकदम पवित्रता जीवन में अंग अंग में आ गई, तो अगर साक्षात्कार हो जाए तो ये सब हो जाए सहज। तो बाबा कहते नहीं, अभी ज्ञान परिपक्व हो गया है, अब ज्ञान के आधार से वो पवित्रता लानी है। साक्षात्कार वो तो टेम्पररी फेज हो जाएगा, और वैसे भी विनाश का रूप तो देख ही रहे हैं दुनिया में, कौन सा विनाश साक्षात्कार से देखने से ही हम स्वीकार करेंगे, वे तो चारों ओर दिखाई दे रहा है, उस समय तो दिखाई नहीं दे रहा था, इसीलिए बाबा को साक्षात्कार कराना पड़ा। अभी तो चारों ओर दिखाई दे रहा है। हाँ, रोज दिल्ली में देखो कहीं बम फट रहा है, कहीं क्या हो रहा है, कोई क्या हो रहा है, डर ही डर है, जहाँ जाओ डर ही डर है, तो डर के मारे जी रहे हैं। तो वो डर का जो सुख है वो कौन सा सुख होगा।
बाबा जिसको कहते हैं रुन्य का पानी, रुन्य का पानी होता है ना, रेगिस्तान में एक हिरण होता है, उसको लगता है वहाँ सामने पानी है और वो दौड़ता है उसके पीछे, पर वो तो केवल परछाई होती है पेड़ की, तो उसको लगता है वो पानी है क्योंकि वो हिलता है रेत में, वो उसका उसकी परछाई, तो पानी के मारे वो प्यासा ही रह जाता है। तो सच्चे सुख के पीछे दौड़ता है इंसान, लेकिन डर जो साथ में है इसके कारण वो सुख अनुभव ही नहीं कर पा रहा है। और बाबा ने तो हमारा डर ही खत्म कर दिया, आत्मा के ज्ञान से सारा डर खत्म हो गया ना। आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है, अगर इस शरीर को भी कोई जला देगा, मैं तो अजर अमर आत्मा अविनाशी न्यारी हूँ, मैं तो कभी नहीं जलती हूँ। इसीलिए ये डर ही खत्म हो गया अशरीरी अवस्था का अनुभव करने से। इसीलिए बाबा बार बार जोर देकर कहते हैं, बच्चे अपने आप को अशरीरी आत्मा निश्चय करो, इस देह के भान से ऊपर जाओ, न्यारे हो जाओ, उड़ जाओ, वतन में चले जाओ। साक्षात्कार हो तब वतन में जाएं, ये नहीं, पर मन की स्थिति ऐसी हो जो ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला और आत्मा उड़ गई वतन में, पहुंच गई अपने वतन में। क्योंकि इस तीसरे नेत्र से तो आप बहुत कुछ देख सकते हो, इन दो नेत्रों से तो केवल आप यही देख सकते हो, तीसरे नेत्र से तो आप तीनों कालों को देख सकते हो, तीनों लोकों को देख सकते हो। तो आज भी बाबा ने कहा ज्ञान के तीसरे नेत्र से देखो तो देखो पवित्रता की शक्ति का अनुभव होगा। आज की मुरली थी। तो आत्मा को भी ज्ञान के नेत्र से देखो, परम धाम को भी ज्ञान के नेत्र से देखो, सूक्ष्म वतन को भी ज्ञान के नेत्र से देखो, सतयुग को भी ज्ञान के नेत्र से देखो। वो अभी हमारे, हम उस दुनिया में जा रहे हैं। कल भी बाबा ने मुरली में बड़ा सुंदर कहा कि घर और नई दुनिया सड पंध पर है। सड पंध एक सिंधी शब्द है। सड माना जैसे बुलाना किसी को, पंध माना उतना ही फासला जो मैंने बुलाया और वो सुन सके, इतना नज़दीक। तो परम धाम और सतयुग हमारे कितने पास है, सड पंध पर है। जितना हम पुकारे और वो व्यक्ति सुने, इतना दूर, इतना दूर हमारे लिए है, मतलब इतना पास है। पर वो कैसे पास अनुभव करेंगे या देखेंगे, इन आंखों से तो यही कलयुगी दुनिया दिखाई दे रही है।
तो कौन से नेत्र से देखेंगे? हैं? तीसरे नेत्र से देखेंगे। उस घर को भी देखना है, उस नई दुनिया को भी देखना है, आत्मा को भी देखना है, तीनों कालों को देखना है, तीनों लोकों को देखना है। तो ये दृष्टि आत्मा की कितनी पवित्र हो जाए, वो ज्ञान का नेत्र मिल जाए तो ये दृष्टि भी पवित्र हो गई। लेकिन उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि ये दो आंखें हम फोड़ दें तब वो पवित्रता हमारे जीवन में आए। नहीं, सूरदास ने तो यही किया। आज बाबा ने भक्तों को भी याद किया कि जो द्वापर के भक्त थे वो कितने कट्टर थे, अटूट थे, लगन वाले थे, किसी की परवाह नहीं की। सूरदास ने यही तो की, आंखें ही फोड़ डाली, न होगी ये आंखें न हमारा मन विचलित होगा। वो पक्के थे। और आजकल के भगत कैसे? बाबा ने क्या शब्द बोला, आजकल के भगत तो बादशाह है, बादशाह की तरह रहते हैं, खूब कमाते हैं, है ना, धन तो बहुत आता है, पर कहलाते भक्त भगत है। अब कोई ना कोई देव के या किसी गुरु के, मतलब उनको भी वो भी कोई कम थोड़ी कमाते होंगे। परमात्मा को तो पहचानते ही नहीं है, खुद में ही फंसाते रहते हैं। परमात्मा को जान जाए तो सबकी बुद्धि उस तरफ लग जाए और परमात्मा के साथ ही हमारा लेना देना हो। यहाँ तो मनुष्य आत्माओं के साथ ही लेना देना है, ईश्वर से तो दूर हो गए हैं। इसीलिए न विकर्म विनाश होते हैं, न पाप कटते हैं, और न ही बंधनों से बंधन मुक्त होते हैं, न कर्मातीत बनते हैं, न पवित्र बनते हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं मुझे आना पड़ता है और मैं आकर के जो ज्ञान देता हूँ उससे ही तुम बच्चे पवित्र बन सकते हो, योगी बन सकते हो, बंधन मुक्त बन सकते हो, माया जीत बन सकते हो, प्रकृति जीत बन सकते हो, इंद्रिय जीत बन सकते हो और कर्मातीत बन सकते हो, संपूर्ण बन सकते हो। क्योंकि लक्ष्य ही भगवान ने हमको इतना ऊंचा दे दिया, तो उसी अनुसार ही लक्षण हम अपने जीवन में धारण करते हैं। तो क्या है बेहद की पवित्रता? बेहद की पवित्रता अर्थात समदृष्टि, जिसमें सम समान हम सबको आत्मा रूप में देखते हैं और हरेक आत्मा के प्रति शुभ भावना, हरेक आत्मा के प्रति शुभ कामना, ये बेहद की पवित्रता है। मन वचन कर्म की पवित्रता है।
ये भी नहीं कि चलो कर्म में तो हम किसी को दुख नहीं देते, पर मन में किसी के लिए बुरा सोच लिया, ये भी बाबा कहते पवित्रता नहीं है। अब ये तो बहुत ऊंची बात है। मन में तो कईयों के लिए हम कितना भी कुछ तो नेगेटिव सोचते ही है ना, इसने मेरे साथ ऐसा व्यवहार किया। कई बार हम कहते हैं भाई चलो क्षमा तो कर देते हैं किसी को, ठीक है क्षमा करना फिर भी सहज है, परंतु उस बात को भूल जाना, जब भी वो मेरे सामने आए वो बात मुझे याद भी न रहे कि इसने मेरे साथ कोई ऐसा व्यवहार किया भी था, भूल ही जाए, वो है सचमुच बेहद की पवित्रता। जो मनसा में भी कोई अशुद्ध संकल्प किसके प्रति भी न आए, व्यर्थ संकल्प भी किसी के प्रति न आए, और अगर दूसरे के अंदर में आए तो मेरा शुद्ध संकल्प उसके संकल्प को भी बदल दे। ये न हो कि उसका संकल्प मेरे पर अपना प्रभाव डाले और मेरा संकल्प बदल जाए उसके लिए, नहीं, मेरा संकल्प ऐसा श्रेष्ठ हो, स्थिर हो जो उसका बदल जाए मेरे संग में आए तो। पारस लोहा न बने पर लोहा पारस बन जाए, तो मैं उस पारस की तरह हूँ जो लोहे को भी सोना बना सकूं, तब तो बाप समान बन सकूं, तब तो संपूर्ण पवित्रता कहलाए। तो पहले है बेहद की पवित्रता और फिर है संपूर्ण पवित्रता। संपूर्ण पवित्रता बहुत ऊंची स्टेज है। हम जैसे दादी जी की अवस्था देख रहे हैं, बिल्कुल संपूर्ण पवित्रता का वो स्वरूप है। वैसे भी दादी जी कई बार बता चुके हैं कि मैंने कभी भी अपने जीवन में झूठ नहीं बोला, कभी झूठ नहीं बोला। जो बात जैसी है उसको कभी मैंने बदला नहीं, हेरा फेरी कभी नहीं की, क्योंकि अपना स्वार्थ कुछ भी नहीं था दादी को। तो ये जैसे उस वो आत्मा जन्म से ही मानो बनी बनाई, उस पवित्रता की मूर्त है वो। तो ज्ञान में आना उनको बड़ा सहज हो गया और बाबा ने उनको परख लिया शुरू में कि ये होवनहार आत्मा है, ये बहुत महान बनेगी। बाबा दादी के लौकिक पिता ने भी उनको परख लिया था, उनकी जन्म पत्री से ही परख लिया था कि ये तो मीरा बनेगी, बस ये कि सिवाय एक के और किसी को भी याद नहीं करेगी। तो वही दादी जी का जीवन है।
तो संपूर्ण पवित्रता की अगर अनुभूति करनी है तो सचमुच हम दादी जी से करते हैं, जो संपूर्णता के निकट है। कर्मातीत तो हो ही गई दादी जी। कई हमसे पूछते हैं कि कर्मातीत और संपूर्ण में क्या अंतर है, तो हम कहते बहुत अंतर है। कर्म बंधन तो बहुत ही अलग चीज है, तो कर्म बंधन से परे हुए तो कर्मातीत हुए। कर्मातीत का अर्थ ये नहीं है कि कर्म ही नहीं करना, कर्म तो कर रहे हैं लेकिन उस कर्म के प्रभाव के बंधन से परे हैं। हमारी दादियां कर्मातीत अवस्था को पा चुकी है सचमुच। जानकी दादी जी को भी हम देखते हैं, दादी जानकी से कई बार हम लोग पूछते हैं, दादी आप कल वहाँ थे और वहाँ क्या अनुभव किया, क्या समाचार? दादी जी को याद भी नहीं है। जानकी दादी कहेंगे कल जो हुआ सो हुआ, आज नया दिन, कल को क्यों याद करो, आज की बात करो, अभी की बात करो, कल की बात क्यों करती हो, वो तो पूरा हो गया। कल की बात आज ही भी याद नहीं करना, क्योंकि हर घड़ी को सफल करना है। अगर मैं आज कल की बात कर रही हूँ जो कल बीत गया, तो अभी तो मेरा सफल कहाँ हुआ, वो तो मैं कल में ही हूँ अभी तक, आज मैं पहुँची ही नहीं हूँ। किसी ने दादी से पूछा, दादी जानकी दादी से, दादी आप घड़ी क्यों नहीं पहनते? दादी कहती है घड़ी पहनकर क्या करूँगी, मैं घड़ी को ही देखते रहना है क्या, मैं तो हर घड़ी घड़ी अपनी सफल करती हूँ, तो घड़ी पहनने की क्या ज़रूरत है। <laughs> तो इसीलिए ये दादी का बड़ा सुंदर जवाब था दादी जानकी का, क्योंकि हर घड़ी को सफल करते हैं, ये कर्मातीत अवस्था की निशानी है। ये नहीं कि मैंने जो किया पता नहीं अच्छा किया अच्छा नहीं किया, सफल हुआ नहीं सफल हुआ, प्रश्न करना, पता नहीं ठीक हुआ नहीं ठीक हुआ, नहीं ठीक ही हुआ, निश्चय है, क्योंकि बाबा की याद में हुआ, किसी देहधारी की याद में नहीं हुआ, कोई आसक्ति वश नहीं हुआ, कोई मैंपन और मेरापन से नहीं हुआ। लगन ही एक के साथ है और कुछ बुद्धि में है ही नहीं। तो ये कर्मातीत अवस्था ही तो है जो इस उम्र में भी देखो दादी जानकी को उड़ा रहे हैं। आज कल रात को कितना लेट पहुंचे, रात सवेरे मुरली भी सुनाई और अभी भी शायद क्लास कराएंगी टीचर्स का, उड़ती रहती है। कहाँ से हिम्मत आ रही है, शक्ति आ रही है।
एक बार जानकी दादी से पूछा, दादी आप इसका राज बताइए। तो दादी ने बहुत अच्छी बात कही, कहा मैं जब शुरू में आई ना, जानकी दादी ने अपनी बात सुनाई, जब मैं शुरू में आई थी तो उस समय मैं पिजन की तरह थी, तोते की तरह थी, सॉरी कबूतर की तरह थी, बस बाबा के सामने बैठी रहती थी, हूँ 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 खाली करती रहती थी। तोता वो कबूतर क्या करता है, हूँ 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 करता है ना, और कुछ नहीं बोल सकता है वो, हूँ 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 खाली करता है। भाई अमर कथा सुनाई पार्वती को तो किसने सुन ली? तो वो कबूतर ने सुन ली, हूँ हूँ किया तो शंकर ने सोचा कि हाँ पार्वती सुने, वो तो सो गई थी। <laughs> तो मैं तो कबूतर थी जो बाबा की हर बात ग्रहण करती थी, कुछ बोलती नहीं थी। लेकिन उसके बाद बाबा ने मुझे जो बोलने की शक्ति दी, फिर तो मैं तोता बन गई, कबूतर से तोता बन गई, पैरेट बन गई, पिजन से पैरेट बन गई। बस जो बाबा ने सुना है मुझे वो ही सुनाना है, बाकी दुनिया की और कोई टिकलू टिकलू मुझे कुछ नहीं करनी है, बस भगवान की बातें ही मुझे सुनानी है और कुछ नहीं, और कुछ मुझे पता भी नहीं है, केवल भगवान की बातें मालूम है, वही मैं सुनाती हूँ। तो वो पैरेट हो गई, जैसे तोता क्या करता है भाई, जो मालिक ने बोला वो रट लिया। मना भाव ये था कहने का कि मुझे भगवान की बातें ही आती और बातें मेरे से मत पूछो, ज़रूरत भी नहीं है। वो भगवान की बातें जान लिया माना सब कुछ जान लिया। शास्त्र वेद पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है और आगे कोई किताबें पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। और अभी बाबा ने मुझे क्या बना दिया है, पपेट बना दिया है। पपेट समझते ना, कठपुतली। तो मैं बाबा की कठपुतली, वो मुझे नचाता है, मैं नाचती हूँ। दुनिया में नाचती है, आज यहाँ आज वहाँ आज वहाँ, वो नाचती रहती हूँ। बाबा ने बा, उसकी शक्ति चला रही है। तो दादी जानकी को बना दिया है बसंत और बड़ी दादी को बना दिया है रूप, तो रूप और बसंत की जोड़ी हो गई है। तो ये दादी दादी जी आप देखिए बिल्कुल साक्षात्कार मूर्त, शब्द बस चार शब्द का एक शब्द कहेगी, बस शांत, बस बाबा की लगन में वो मगन है। वो दादी जी की स्थिति, वो संपूर्णता की स्थिति हम अनुभव कर रहे हैं। बाबा ने उस दिन भी संदेश में कहा कि दादी जी को तो बाबा ने अपनी गोद में बिठा दिया है, दिल में गोद में बिठा दिया है, बस बाबा अपने आप कार्य कर रहा है और दादी जी को गोद में बिठाया हुआ है। तो वही अनुभव करती है दादी जी कि मैं गोद में ही बैठी हूँ बाबा के।
तो इसीलिए हम अनुभव करते हैं कि ये संपूर्णता की निशानी है। कर्मातीत से तो दूर चले गए, कर्मातीत फिर भी भाई कर्म तो कर रहे हैं, कर्म के बंधन से तो बहुत ही परे हो गए। कर्म का बंधन क्या होता है? कर्म करने के बाद सोच चलता है, पता नहीं ये कर्म ठीक किया या नहीं ठीक किया, अच्छा हुआ या नहीं अच्छा हुआ, सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी। हम लोग भी भाषण करेंगे ना, तो भाषण करने के बाद अगर किसी ने मुझे ये नहीं कहा, मानो अपनी बात नहीं है, जनरल बात कह रहे हैं, अगर किसी ने मुझे ये नहीं कहा कि बहन जी तुमने बहुत अच्छा क्लास कराया, तो मुझे आएगा ये क्या मैंने शायद ठीक क्लास नहीं कराया, किसी ने प्रशंसा ही नहीं की, प्रशंसा ही नहीं की, तो प्रशंसा के पीछे हम पड़े रहे मान लो, तो ये थोड़ी कर्मातीत अवस्था है। प्रशंसा नहीं की तो दुखी हो गए, तो ये थोड़ी कोई कर्मातीत अवस्था। कर्मातीत अवस्था माना नेकी कर दरिया में डाल, किया और फिर न्यारे हो गए, जिसको बाबा ने अव्यक्त वाणी संडे की बाबा ने कहा न्यारा और प्यारा। ये संपूर्णता के, ये कम कर्मातीत अवस्था के निकट है, ये संपूर्ण पवित्रता है। तो जितने ही न्यारे उतने ही सब के प्यारे, न कोई हद है, न कोई तेरा है, न मेरा है। तो ऐसे बेदाग हीरा हम बच्चों को बनना है, इस संकल्प से हमारा पुरुषार्थ हो, तब कहेंगे कि हाँ हम विजयी बनेंगे, तब हम विजय माला में आ सकेंगे। कई नए नए बच्चे कहते हैं बाबा ये हम कैसे करेंगे, हम तो बहुत पीछे आए हैं। तो बाबा कहते हैं ये भी मत सोचो। कल भी बाबा की शायद मुरली में था या परसों, तो पीछे आने वाले बहुत आगे जा सकते हैं, बहुत आगे जा सकते हैं। ये कभी नहीं सोचो कि हम तो पीछे आए हैं, क्योंकि किसी को भी सीट नहीं मिली है अभी तक। जब यज्ञ में थे तो केवल बाबा मम्मा की सीट फिक्स्ड थी, उनका ही साक्षात्कार होता था, बाकी तो सब रेस में दौड़ रहे थे, किसी को सीट तो मिली ही नहीं है। जैसे म्यूजिकल चेयर होती है ना, खेल होता है, तो उसमें सब कुर्सियां खाली होती है, कोई भी कुर्सी पर बैठा हुआ नहीं है, सब दौड़ रहे हैं, सब दौड़ रहे हैं। अब म्यूजिक बंद हो तो बैठे ना, और जो सोचेगा मुझे ये कुर्सी मिल जाएगी और एकदम उस कुर्सी के नज़दीक आ गया, पर म्यूजिक बंद हुआ ही नहीं तो बैठेगा कैसे? <laughs> उसको आगे ही बढ़ना है, और आगे बढ़ा तो कुर्सी गई, दूसरा बैठ जाएगा उसकी जगह।
तो इसीलिए कुर्सी पर कुर्सी को नहीं देखना होता है, बस आगे बढ़ना होता है, आगे बढ़ना होता है। कुर्सी को नहीं देख सकते, नहीं तो धोखा खा लेंगे कि मैं तो ये पद पाऊंगी, मैं ये पद पाऊंगा। बस पुरुषार्थ करना हमारा लक्ष्य। कल भी बाबा ने कहा कि न पीछे देखो न साइड में देखो, साइड में भी नहीं देखो, न पीछे देखो। न पीछे देखो का मतलब क्या है? हमारा जो भूतकाल का जीवन है उसको भी मत देखो। वो जीवन तो पूर्व जीवन था, अभी तो नया जन्म लिया है। और साइड में भी नहीं देखो, साइड में नहीं देखो माना दूसरों को नहीं देखो, ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, बस आगे ही देखो। अपने लक्ष्य को देखो, बाबा को देखो, घर को देखो, नई राजधानी को देखो, सडपंथ पर है, तब संपूर्ण कहलाएंगे। इसीलिए ये भी न सोचे हम तो लेट आए हैं, पर लास्ट आकर भी फास्ट जा सकते हैं, नंबर वन आ सकते, अभी भी टू लेट का बोर्ड नहीं लगा है। इस ग्रुप में कौन होंगे जो पहली बार आए हैं? पहली बार कौन आए हैं? हाँ? इसलिए संकल्प बहुत अच्छा है। संकल्प तो नहीं चल रहा है ना कि हम इतना लेट आए बाबा, नहीं, संकल्प जरा भी नहीं करो। अभी भी आए बहुत अच्छा हुआ, इसके बाद और आएंगे। आज बाबा ने मुरली में कहा कि बच्चे अभी तो बहुत आएंगे, अभी तो ये कुछ भी नहीं है, वरदान था शायद, तो अभी तो बहुत आएंगे, तो उसकी भेंट में तो अभी फिर भी कुछ नहीं है। बाबा ने तो तैयार कर दिया है। एक अव्यक्त वाणी बीच में चली थी, जिस समय शांति वन में इतना हाउसफुल हो गया था, जो ज़रा भी जगह नहीं थी, टेंट लगा दिए थे सब जगह बहुत। तो बाबा ने उस समय भी तैयार कर दिया कि बच्चे इनसे भी ज़्यादा आएंगे, आपको तो अपने सूटकेस पर ही सोना पड़ेगा, तैयार हो, सूटकेस पर सोना है और हैंडबैग है उसको तकिया बना देना है, तो तैयार हो। और आकाश का बिस्तर हो, तैयार हो उसके लिए। हाँ, अभी तो नौ लाख के लिए भी तैयारी हो रही है, हो रही है। बाबा ने कहा है माउंट आबू से आबू रोड तक क्यों लगेगी, वो तो हो ही रही है। जब यहाँ से माउंट आबू जाते हैं ना तो क्यों ही होती है अपने गाड़ियों की, <laughs> बाबा की गाड़ियों की क्यों होती है। बाबा के बच्चे ऊपर जाते हैं या नीचे आते हैं।
हम कई बार गिनती करते हैं, जब हम ऊपर जाते हैं या नीचे आते हैं हम गिनती करते हैं, ऊपर जाते हैं खास, और ऊपर से गाड़ियां आती है बीकेस की, तो हम गिनती करते हैं कितने बाबा के बच्चों की ये गाड़ियां होगी। तो लाइन हो गई ना, क्यू हो गई ना, माउंट आबू से आबू रोड तक की। तो अभी तो फिर भी गाड़ियों की क्यू है, फिर तो हो सकता है पैदल की भी क्यू हो जाए, है ना, वो भी हो जाए। इसलिए माउंट आबू का रोड भी बहुत अच्छा बड़ा बना दिया है, वर्ल्ड बैंक ने मदद किया, देखो तो इतना बड़ा अच्छा रोड बन गया है जो बहुत अच्छी तरह से माउंट आबू भी जा सकते हैं, क्योंकि सब अपना होना है, सब बाबा के बच्चे यहाँ असाइलम लेने हैं। तो इसीलिए बाबा की बुद्धि में तो वही है कि कैसे अंत में बच्चे आकर के शरण लेंगे, बच्चे असाइलम लेंगे और कैसे बच्चे फिर उड़ेंगे वतन में। तो ये बाबा तो भविष्य ही देख रहा है, पर वो अनुभव कौन कर सकेगा जिसके जीवन में संपूर्ण पवित्रता होगी, बेहद की पवित्रता होगी, इतनी ऊंची दृष्टि और वृत्ति होगी, बाप समान स्थिति होगी, वही आत्माएं उस अनुभूति को कर सकेंगे। ठीक है। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।